हिंदू धर्म में एकादशी का व्रत बेहद महत्वपूर्ण होता है। पूरे वर्ष में 24 एकादशी होती है, लेकिन अगर किसी वर्ष मलमास है तो इनकी संख्या बढ़कर 26 हो जाती है। इन्हीं में से एक एकादशी होती है देव उठनी। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को dev uthani ekadashi होती है। कहा जाता है कि आषाढ़ शुक्ल एकादशी को देव शयन हो जाते हैं और फिर चतुर्मास के समापन कार्तिक शुक्ल एकादशी के दिन देव उठनी उत्सव होता है। इस एकादशी को ही dev uthani ekadashi कहा जाता है। तो आइए जानते हैं इस वर्ष कब मनाई जाएगी dev uthani ekadashi, साथ ही किस तरह से पूजा कर सकते हैं हम इस dev uthani ekadashi पर। तो सबसे पहले बात करते हैं dev uthani ekadashi का शुभ मुहूर्त की। तो इस साल नवंबर 25 बुधवार dev uthani ekadashi पड़ रही है। dev uthani ekadashi प्रारंभ दो बजकर बयालीस मिनट पर, वहीं समापन 26 नवंबर 2020 बृहस्पतिवार को शाम पाँच बजकर दस मिनट पे हो रही है। इस दिन विष्णु भगवान और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इस दिन विष्णु जी को जगाने का आह्वान किया जाता है। इस दिन सुबह उठकर साफ कपड़े पहनने चाहिए, फिर विष्णु जी के व्रत का संकल्प लेना चाहिए। फिर घर के आंगन में विष्णु जी के चरणों का आकार बना लें। यदि आंगन में धूप हो तो चरणों को ढक देना चाहिए। फिर ओखली में गेरू से चित्र बनाएं और फल, मिठाई, ऋतुफल और गन्ना रखकर डलिया को ढक दें। रात के समय घर के बाहर और जहां पूजा की जाती है वहां दिए जलाने चाहिए। पूजा के दौरान सुभाषित स्तोत्र पाठ, भगवत कथा और पुराणादि का पाठ किया जाता है। साथ ही भजन भी गाए जाते हैं। आज ही के दिन tulsi vivah भी किया जाता है। tulsi vivah के दिन तुलसी और शालिग्राम का विवाह कराया जाता है। आज के दिन तुलसी, शालिग्राम तथा गणेश जी की भी पूजा होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार tulsi vivah का आयोजन करने पर एक कन्यादान के बराबर पुण्य प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि कार्तिक मास में तुलसी पूजन करने का क्या महत्व है। तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।